सरकार की लाख कोशिशों के बाद भी कश्मीरियों पर हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। ताजा मामला बागपत जिले के कोतवाली इलाके के एक इंस्टिट्यूट का है, जहां पढ़ने वाले छात्रों पर देर रात हथियारों से लैस दर्जनों असामाजिक तत्वों ने हमला करते हुए जमकर मारपीट की, जिससे एक छात्र गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसको आनन फानन में अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां घायल का इलाज चल रहा है। वहीं दर्जनों छात्रों ने थाने में तहरीर देकर सुरक्षा की मांग की है। छात्रों ने सरकार से मांग की है कि उन्हें यहां पर खतरा है, इसलिए उनका बागपत से सेंटर बदलकर जम्मू कश्मीर में कर उन्हें वहां भेज दिया जाए।
यहाँ पे आ, हमारे कुछ बच्चे स्किल डेवलपमेंट के लिए आए हैं इस कॉलेज में हैं और पिछले दो महीने से यहाँ पे अपना जो भी ट्रेनिंग है ले रहे हैं। कल शाम में यहाँ पे कुछ फंक्शन था, उस फंक्शन में आ, किसी व्यक्ति ने किसी एक छात्र के साथ कुछ मारपीट कर दी थी। उसके बाद इमीडिएटली जब सूचना मिली तो जो हमारे मैनेजमेंट के लोग हैं वो और हम लोग पुलिस वाले सब लोग आकर के यहाँ पे स्थिति को हम लोगों ने देखा और इमीडिएटली जो मारपीट किए थे उनके साथ दोनों पक्षों को बैठा करके एक समझौता करा दिया था। उसमें से किसी ने थोड़ा सा एग्रेशन दिखाया था, जिसके चलते यहाँ पे थोड़ा एक माहौल ऐसा बन गया था जैसा कि सभी लोग स्केयर्ड फील कर रहे थे।
फिलहाल मामला संज्ञान में आने के बाद जिला के आला अधिकारी मामले की तफ्तीश में जुट गए हैं और मामले को शांत करने की बात कह रहे हैं। ये कोई पहला मामला नहीं है जब कश्मीरी छात्रों के साथ मारपीट हुई हो। इससे पहले भी कई बार ऐसे मामले सामने आए हैं। अब देखना यह होगा कि प्रशासन इस मामले पर क्या कार्रवाई करता है। Punjab Kesari टीवी के लिए बागपत से विवेक कौशिक की रिपोर्ट।